नागपूर जिले में पुराने पूली स्टेशन परिसर में हैदरी चोक में आज दोपहर 12 बजे के दोरान एक ट्रक के पिछले पहिये में एक्टिवा गाड़ी आने से एक बुजर्ग व्यक्ती 60 वर्षिय रामदास वनकर और उनके 3 वर्षिय पोते त्रिशंत राकेश वनकर की जगे पर मृत्ति हो गई मृत्त की 45 वर्षिय बेटी दामी नी राकेश वनकर गंभिर जक में है यहुड केश्वर नागपूर पिपलाफाटा गजानन नगर के रहिवासी थे प्राप जानकारी के अनुसार मृत्त व्रुद्ध व्यक्ती मोतिया बिंदू के ओपरेशन क आ रहे थे तो रास्ते में यह दुखत घटना घटी हाथसा होते ही परिसर में तनाव का वातावरन होने लगा भिंद ने ट्रक के काज पोड कर ट्रक चालक की पिटाई की पुलीस ने घटना स्थर पर पहुच कर परिस्थिती को नियंत रंड में किया मसे तीगे जना एक्टिवा गाडी वर नाकपाल डॉक्टर आये तेंचा गडे काई मोती बुंद्यों से तेंची ट्रीट्मेंट सुरू होते है तेंचा गरता आले होते आनि परत हाइदरी कडे जाता नी तेनना पाठी मागो नेका टिपर नी धड़क मार ले तेंचा जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उप्चार अभियुदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महा पुष्प सोसाइटी शताब दीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर